ग्लेनमार्क जहां पर आठ परसेंट की मूव आज ही के ट्रेडिंग सेशन में आ गई है। S&P ने भरोसा बढ़ाया है ग्लेनमार्क लाइफ की डील के बाद। क्या कुछ हालात होंगे कंपनी के जिसकी वजह से S&P इतना पॉजिटिव हो रहा है, इनकी डेट सिचुएशन और आगे के आउटलुक को लेकर वरुण हमारे साथ तैयार बताने के लिए। वरुण दस परसेंट ऊपर है इस समय, तो जरा बताए ग्लेनमार्क।
डेफिनेटली दीप, इंटरेस्टिंग है कि इस बार ब्रोकिंग हाउस नहीं बल्कि रेटिंग एजेंसी के अपग्रेड के बाद स्टॉक में अच्छा खासा उछाल देखने मिला है। और आपको याद होगा जब ये डील हुई थी तब स्टॉक में गिरावट देखने मिली, तो आज अच्छा खासा रिवर्सल भी स्टॉक में देखने मिला। S&P ने अपना आउटलुक बेसिकली अगर आप देखेंगे तो स्टेबल से बदल के पॉजिटिव का कर दिया है और इनका कहना है कि ग्लेनमार्क लाइफ की जो डील हुई है उससे बहुत बड़ा फायदा जो है वो इस कंपनी को होने वाला है। आपको पता है ग्लेनमार्क लाइफ में पचहत्तर परसेंट के आसपास का हिस्सा ये बेच रहे हैं, पाँच हज़ार छह सौ पचास करोड़ के आसपास जो है इनको इस हिस्सा बिक्री से मिलने वाले हैं। S&P का कहना है कि इसके बाद कंपनी का जो कर्ज है वो सिग्निफिकेंटली आपको रिड्यूस होता हुआ दिखाई देगा। आप देखिए ये कह रहे हैं कि करीब चवालीस सौ करोड़ के आसपास का कर्ज जो है वो इस कंपनी के बुक्स में है, पाँच हज़ार छह सौ करोड़ कंपनी को मिलने वाले हैं। ये कह रहे हैं कि कंपनी जो है काफी हद तक कर्ज कम कर देगी। इनफैक्ट आपको याद होगा इस कंपनी के मैनेजमेंट ने भी ये कहा था कि कंपनी जो है नेट लेवल पे डेट फ्री हो जाएगी। आप सोचिए पाँच हज़ार छह सौ करोड़ में से अगर ये बाकी किसी और काम के लिए भी इस्तेमाल करे और केवल चार हज़ार दो सौ करोड़ के आसपास का भुगतान भी कर दे तो भी ये डेट नेट लेवल पे जीरो डेट हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि कंपनी के पास करीब पंद्रह सौ करोड़ के आसपास का कैश है। तो ये एक बहुत बड़ी चीज़ है जिसकी वजह से इन्होंने इस काउंटर को अपग्रेड किया है। नो डाउट इनका कहना है कि ग्लेनमार्क लाइफ क्योंकि इस कंपनी के ओवरऑल रेवेन्यूज में अगर आप देखेंगे तो दस से बारह परसेंट के आसपास का कंट्रीब्यूशन रखता है, तो जब ये बाहर जाएगा तो थोड़ा बहुत आपको इंपैक्ट देखने मिलेगा रेवेन्यूज पे, लेकिन आगे चल के अगर आप देखेंगे चार से छह महीनों बाद पंद्रह से सोलह परसेंट के आसपास की ग्रोथ जो है उस पर कंपनी फिर से लौटते हुए आपको दिखाई दे सकती है। काफ़ी सारे और पॉइंट्स इन्होंने कहा है, जैसे कि मार्जिन जो है वो अठारह परसेंट तक पहुंच जाएंगे दो हज़ार पच्चीस तक, ये एक अच्छी बात है। और जेनरिक कारोबार में ग्रोथ काफ़ी अच्छी रहने वाली है। अब देखिए इस कंपनी के फिलहाल कोई एक्विजिशन प्लान्स नहीं है। दूसरी बात ये कह रहे हैं कि अगर ग्लेनमार्क लाइफ इनके पोर्टफोलियो में रहता तो कंपनी का जो केपेक्स है वो सात सौ से आठ सौ करोड़ होता। अब कंपनी का केपेक्स जो है वो साढ़े पाँच सौ से साढ़े छः सौ करोड़ रहेगा, तो वहाँ भी कंपनी का पैसा बचने वाला है। और इनका एक you know parameter है funds from operations to debt, वो ये कह रहे हैं कि अगर पैंतालीस के नीचे रहता है तो हम इस पे अपना पॉजिटिव स्टैंड जो है आगे भी बरकरार रखने वाले हैं। तो ये जो डील हुई है उसका एक बहुत बड़ा इंपैक्ट इस कंपनी पे होगा। डेट लेवल अगर आप देखेंगे तो कम होते हुए दिखाई देंगे और इसी के लिए आप देख रहे हैं ब्रोकिंग छोड़िए रेटिंग एजेंसीज ने यहाँ पे इसको कैच किया है और इसके चलते स्टॉक में देखिए किस तरह का उछाल है।
हम्म, तो ये है आपके लिए ग्लेनमार्क। और मुझे याद है सर कुछ ही समय पहले जब ये डील आई थी हमारी बात भी हुई थी उस दिन स्टार्टिंग में ही हमने बात करी थी और आपने कहा भी था ये अब कंपनी का रुख बदलने वाली है ये डील।
बिल्कुल। यस, हंड्रेड परसेंट दीप।
हम्म,
और दीप मुझे याद है आठ सौ अस्सी का हाई उस दिन बनाया था, आठ सौ पच्चीस तीस के आसपास बंद हुआ था।
यस
रात को डील आई और सात साढ़े सात बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस थी।
यस सर,
नेक्स्ट डे धुलाई हुई 810 805 के आसपास खुला, उसके बाद दो तीन चार पाँच दिन पिटा, 750 60 तक आया। और हमारे कहना था कि शुरुआती एक बार ये जो सेलो न्यूज़ वाला मामला होने के बाद इस स्टॉक को आपको साल भर में बारह सौ रुपये के टारगेट के हिसाब से खरीदना, नीचे के लेवल पर एंट्री करने की सोचिए, इन्वेस्टमेंट के लिहाज से लीजिए। और आज देखिए वहाँ से करीबन करीबन सौ रुपये का मूव बन गया धीरे धीरे पिछले दो तीन दिनों में, और मजबूत है शेयर और बेचने की बिल्कुल भी हड़बड़ी जल्दबाजी नहीं कर।
सौ रुपये का
अब तो रेटिंग एजेंसी मोहर लगा रही है और जो इनकी समस्या ही डेट की थी, तो ये बिजनेस बेचने के बाद अब इनका डेट का प्रॉब्लम खत्म हो गया, कैश रिच हो गया, तो अब ये नया काम ढंग से और अच्छे से कर पाएंगे। तो ये ग्लेनमार्क की पूरी री रेटिंग करेगा। अब I don't know किस ट्रिगर की ज़रूरत थी, वो ट्रिगर शायद S&P की तरफ से आया रेटिंग का और इसलिए स्टॉक चल पड़ा। बट आ, आ, कोई आशा नहीं, मुझे मैं सुबह मिस कर गया एक्चुअली, नहीं तो आज मेरा स्टॉक ऑफ द डे होना चाहिए था। ये आज इतने स्टॉक ऑफ द डे के ऑप्शन है ना, कौन सा लूँ कौन सा छोड़ूँ, उस चक्कर में शायद मिस हो गया।
आज बहुत ज़्यादा ऑप्शन
नहीं तो ये हंड्रेड परसेंट और वो तो मैंने इसलिए नहीं कहा, मैंने कहा वैसे और तो दिख ही रहा था कि इतनी बढ़िया खबर है तो उसको तो बढ़ना ही है। सो लेकिन दोनों ही मतलब और औरबिंदो फार्मा भी बढ़िया एक्शन में आया है और ग्लेनमार्क भी।
दोनों ना
तो अब फार्मा स्टॉक्स पे हमारा जो फोकस और पॉजिटिविटी है वो स्टॉक में दिख भी रही है अब आपको।
दिख भी रही है बिल्कुल, और रिजल्ट्स भी।